आज हम देखने वाले हैं फार्मकलोजी और टॉक्सिकलोजी के मल्टिपल चॉइस कुषिंज गाइस बता दू कि इस सेशन का यह पार्ट थ्री वीडियो है इस वीडियो में गाइस हम सिर्फ और सिर्फ मेंशने द्रोगव चॉइस इन व्हिंट गोन से कंडिशन में कौन सा ड्रग लेना है वह हम देखने वाले हैं अगर अगर अपने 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 कंडिशन में कौन सा ड्रग नहीं लेना है वो ड्रग कॉंट्रा इंडिकेटेट था अब यहां पर मैं आपको पूरे तरीके से सिर्फ ड्रग ऑफ चॉइस इन फॉलिंग कंडिशन के बारे में ही बताने वालो तो ज्यादा समय नहीं लेती वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर अप मेरे कॉस्टियन इस मेंशन दे रग फचॉइस इन फॉलिंग कंडिशन अंजाइटी अब एंजाइटी के सम्मे पर कौन सा ड्रग लेना चाहिए तो यहां पर मैंना एक्जाम्पल दिया है डाइजपाम लुनाजपाम में प्रोबामेट अब अल अफ द अबाव अबाव अंग इस और करेक्ट अंसर इस ऑप्शें दी अल अफ द अब यस अंजाइटी इन अशाइटी दे रग फच्वच इस दाइजपाम लुनाजपाम में प्रोबामेट second mention the drug of choice in following condition that is candidiasis अब candidiasis के समय पर कौन सा ड्रग लेना चाहिए यहां पर एक्जामपल यह अटरवास्टाइन लोवास्टाइन लोवास्टाइन ख्लोट्रामेजल दप्सन और गाइज और करेक्ट अंसर इस option C लोट्रामेजल येस इन केंडियासिस द्रग फ्च्वच इस लोट्रामेजल थर्ड मेंशन द्रग फ्च्वच इन फॉल्एंग कंडिशन रुमेट्टाइट आर्थरीटिस अब रुमेटाइट आर्थरीटिस के समय पर कौन सा ड्रग लेना चाहिए तो का इस बता जो इ इस द्रग आर्थरीट आर्थरीट अब फॉल्एंग कंडिशन अब लेप्रोसी के समय पर कौन सा ड्रग लेना चाहिए तो यहापर मैने ऑप्शन द्रप्सराइट शन ऑप्शन बरीवांपिसेन और फ्चंटी और अगर गाईज अपने केमेश्टी का तयारी बहुत अच् और केमिस्ट्री अपने खुद से महनत करके एक्जाम दिया होगा तो पिया इंटी तो आपके लिए बहुत इस आएगा यहां पर जो करेक्ट अंसर है अप्शेण के लिए कंपल सरी है लेवैं कलो घंट सोंटी चरह करेक्ट अंसर है ऊप्शेण के समय पर कौन से को लिए ना चाहिए यहां पर में एक्जामपल दिया एक्जामपल है अटर वस्ट इन लोबस्ट इन डप्सवन फेनल सीन and guys your correct answer is option d phenylzine yes in depression the drug of choice is phenylzine 6 mention the drug of choice in following condition ethereal sclerosis अब ethereal sclerosis के समय पर कौन सा गोली लेना चाहिए यहाँ पर वेना एग्जामपल दिया है atervastatin, lowastatin, diazepam और बोथ A and B मतलब अटरवastatin और lowastatin दोनों भी ले सकते and guys your correct answer is option d both a and b yes in ethereal sclerosis the drug of choice is atervastatin and lowastatin so your correct answer is option d both a and b 7 mention the drug of choice in following condition schizofrenia अब schizofrenia के समय पर कौन सा गोली लेना चाहिए तो मैंने यहाँ पर एग्जामपल दिया है chloroprumazine मैंने यहाँ पर एग्जामपल दिया है क्लोजापीन या तो बहुत a and b या इसमें से कोई भी नहीं and guys your correct answer is option c both a and b in schizofrenia the drug of choice will be the chloroprumazine and close up in 8 mention the drug of choice in following condition god अभी god के समें पर कौन सा गोली लेना चाहिए यहाँ पर मैं एग्जामपल दिया है option dichlofenig option b pilocarpine option c carbacolol option d glycidine and guys the correct answer is option a diclofenig yes in god the drug of choice is diclofenig 9 mention the drug of choice in following condition glaucoma अभ glaucoma में कौन से गोली लेना चाहिए तो यहाँ पर मैंने एग्जामपल दिया है वह पीलो कार्पिन है की कार्बाकॉल है की ग्लिसरीन है की सब के सब है and guys the correct answer is option d all of the above yes in glaucoma the drug of choice will be the pilocarpine, carbacol, glycerin 10 mention the drug of choice in following condition renault disease अब renault disease के समय पर कौन सा गोली लेना चाहिए चो यहाँ पर अभी यह जो renault disease वगर यह सब आप सर्च करते रहो तो आपको पता चलेगा की क्या है तो यहाँ पर option दिया है calciferol, menadion, nephedipine, adrenaline and guys your correct answer is option c nephedipine yes in renault disease the drug of choice will be the nephedipine 11 mention the drug of choice in following condition pernicious anemia अब pernicious anemia मतलब जहाँ पर आयन का content कम हो जाता है तो उस समय पर कौन सा गोली लेगे तो यहाँ पर option दिया है folic acid, diazepam, quinidine, hyoacin and guys your correct answer is option a folic acid yes in pernicious anemia the drug of choice will be the folic acid 12 mention the drug of choice in following condition insomnia अब insomnia के समय पर कौन सा ट्रग लिया चाहेगा यहाँ पर मैंने option दिया है diazepam, nitrazepam, barbiturates यह all of the both and guys your correct answer is option d all of the above yes in insomnia we can take the dryzepam, we can take nitrazepam, we can take barbiturates so your correct answer is option d all of the above 13 mention the drug of choice in following condition cardiac arrhythmia, अब cardiac arrhythmia के समय पर कौन सा ट्रग लेना चाहेँ है यहाँ पर मैंने example दिया है quinidine ले सकते हैं, propranol ले सकते हैं, prokinamide ले सकते हैं and guys your correct answer is option d all of the above yes in cardiac arrhythmia the drug of choice will be quinidine, propranol, prokinamide 14 mention the drug of choice in following condition motion sickness अब motion sickness के समय पर कौन सा गोली लेना चाहे यहाँ पर मैंने example दिया है, hyosin, myclicin, cyclin यह सारे भी and guys your correct answer is option d all of the above yes in grandmal epilepsy the drug of choice will be phenotent पस guys मैं आपके बात बताना आचाहता है, आपको याद रखना है, hope so guys आपको यह वीडियो पसंद आया है, अगर पसंद आया है, तो प्लिस मैं चानल को लाइक कीजे, subscribe कीजे, बेल आकन पे क्लिक करके आपके फ्रेंड को शेर कीजे, और अगर आपको किसी भी बात का डाउट है, आप मुझे इंस्टा पे मेसेज कर सकते हैं, और आपको डाउट है कि P&T का तयारी कैसे करें, तो मैं तो एकी सीच बोलूँगा, model answer लो और उसको पूर्थरी कुन लो, thank you